इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप अपने whatsapp को डुअल करते हो और फिर जब आप अपने whatsapp को ओपन करते हो, अगर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है no WhatsApp contact, so guys आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से फिक्स कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पे आना है। होम स्क्रीन पे आने के बाद अब गाइस आपको अपने whatsapp के एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद अब आपको सामने यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ऐप इन्फो। अब आपको इस ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऐप इन्फो पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब गाइस आपको यहाँ पे इस परमिशंस वाले ऑप्शन को ओपन करना है और परमिशंस वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद आपको जो यहाँ पे सारी परमिशंस को अलाउ कर देना है। सारी परमिशंस को अलाउ करने के बाद अब आपको वापस अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पे आना है और फिर गाइस आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स वाले एप्लीकेशन को ओपन करना है और सेटिंग्स वाले एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट पे जाना है और यहाँ से आपको अपना इंटरनेट कनेक्शन एक बार चेक कर लेना है और या फिर गाइस आप अपना डाटा एक बार ऑन करके ऑफ भी कर सकते हो। इतना करने के बाद आपको अपने whatsapp को ओपन करना है। whatsapp को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर इन थ्री लाइंस डॉट्स पे जो है क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा और फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड डेटा। अब आपको इस स्टोरेज एंड डेटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टोरेज एंड डेटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। आपको यहाँ पे नेटवर्क यूसेज पे क्लिक करना है। नेटवर्क यूसेज पे क्लिक करने के बाद आपको गाइस यहाँ पे रीसेट स्टैटिक्स पे क्लिक करना है। रीसेट स्टैटिक्स पे क्लिक करने के बाद आपको जो है इसे एक बार रीसेट कर देना है। सो इतना करने के बाद आपको जो है अपने फ़ोन की पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद अब जो ऑप्शन आपके फ़ोन में है रीबूट, रिफ्रेश या रीस्टार्ट, सो वो कर लेना है। और इतना करने के बाद जब आप अपने whatsapp को ओपन करोगे सो गाइस आपको जो यहाँ पे सारे कॉन्टैक्ट दिखना शुरू हो जाएंगे। सो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।